hii friends, कैसे हैं आप सब। Desi cooking में आपका स्वागत है। आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज हम खेतों में बनाएंगे बिल्कुल अलग तरीके से machli recipe. ये बहुत ही स्वादिष्ट खाने में लगता है, बहुत आसानी से आप इसे बना सकते हैं। इसी नदी का हमने मछली लिया है 2 केजी।
चालू तो है ही है, लेकिन हथिन कहने
अब इसे हम अच्छे से साफ कर लेते हैं। पहले ओखली में डालेंगे अदरक, छिला हुआ लहसुन, प्याज, सभी को अच्छे से हम क्रश कर लेंगे। फिर इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक डालेंगे। इसे अच्छे से मिला लेते हैं। लहसुन, प्याज और अदरक इसमें क्रश हो रहा है।
ठीक है, समन के लोग गाड़ी नहीं जब गाड़ी ये वाला तुलसी कर
कढ़ाई में डालेंगे सरसों तेल। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। अब इसमें फिश डालकर हम फ्राई करेंगे। एक साइड से फ्राई हो गया है, इसे पलटकर दूसरे साइड से हम फ्राई करेंगे।
क्या निकल लो इधर। इधर ये पैसा मतलब ध्यान देता हूँ।
छोटी मारो बिल्कुल दादा।
1 2 3 4 5 5 का मिला लिया पाँच आदमी लगे।
दोनों साइड से अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं। इसी तरह बचे हुए फिश को भी हम फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने का सिंपल तरीका वही वाला है जिस तरीके से हम लोग हमेशा फ्राई करते हैं। सभी फिश को हमने फ्राई कर लिया है।
कैमरा में लग जीता है।
बचे हुए तेल में डालेंगे साबुत जीरा और काली मिर्च। 3 मीडियम साइज का हमने टमाटर लिया है, ये हल्का पका हुआ है ताकि थोड़ा खट्टापन आए।
स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। नमक हमने पहले भी फिश में डाल दिया था, इसलिए अपना हिसाब से डालेंगे। अब इसमें डालेंगे हम अदरक, लहसुन और प्याज जो हमने क्रश किया था। मसाला को भूनकर बिल्कुल अच्छी तरीके से हम गला लेंगे ताकि एक भी पता नहीं चले। टमाटर, प्याज, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। अब इसमें थोड़ा सा हम पानी डालेंगे ताकि मसाला जले नहीं। भूनने के बाद पानी डालने से मसाला बिल्कुल अच्छी तरीके से गल जाता है। आप देख सकते हैं इसे। आप देख सकते हैं मसाला बिल्कुल अच्छी तरीके से गल गया है। अब इसमें डालेंगे ग्रेवी के लिए पानी। अब इसमें डालेंगे फ्राई किए हुए फिश। इसमें अलग कुछ नहीं हमने डाला है। आप जो कच्चा टमाटर हमने डाला है उससे थोड़ा खट्टापन आ जाता है मछली में, यही थोड़ा सा अलग टाइप का हो जाता है। कुछ लोग इसमें सरसों डालते हैं, हमने सरसों डाला नहीं। इसी तरह हम इसे 30 से 40 मिनट के लिए पकने देंगे धीमा आंच पे।
ठंडा का करागा।
40 मिनट के आसपास हो गया है, इसे हम उतार लेते हैं चूल्हे से। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया देखने में लग रहा है, उतना ही अच्छा स्वादिष्ट लगता है खाने में। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया इसका ग्रेवी है। ये रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए। खाते पीते रहिए, मस्ती में रहिए।